हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नबील। तो इसे यहाँ पर यह है मेरे पास Vivo V27 Pro 5G smartphone और यहाँ पर ये रहा 50 मेगापिक्सल्स का ट्रिपल रियर कैमरा। आपको मैं इसी स्मार्टफोन के इसी वीडियो में कुछ कैमरा के सेटिंग्स बताऊंगा, बेहतरीन सेटिंग्स बताऊंगा, बेहतरीन शॉट्स के लिए। तो आप है ना इस वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर व्यू प्रोडक्ट पर क्लिक करके कोई भी एक स्मार्टफोन के प्राइस पर ज़रूर क्लिक करना। तो चलिए कैमरा ऐप को ओपन करते हैं। एक एक फीचर आपको मैं एक्सप्लेन करके बताऊंगा, ये क्या काम करता है और ये क्या काम करता है बोलकर। तो चलिए कैमरा ऐप ओपन करते ही सबसे पहले हमको यहाँ पर मिलता है नाइट मोड। आपको रात में फ़ोटोज़ क्लिक करना है तो आना होगा इस नाइट मोड में। यहाँ से आप रात में फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हैं, बेहतरीन शॉट्स आएंगे। और इसके अलावा आप यहाँ पर जूम करना चाहे तो आप यहाँ पर टेन एक्स तक जूम करके नाइट मोड में फ़ोटोज़ ले सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर इसको वाइड एंगल में भी ले सकते हैं दोस्तों। ये अगर आप, ये तो नॉर्मल है। अब मान लो आप चार लोग खड़े हैं, फ़ोटो ले रहे हैं, यहाँ पर कैमरामैन खड़ा है, कैमरामैन को भी पीछे हटने के लिए जगह नहीं है और इन चारों लोगों को भी पीछे हटने के लिए जगह नहीं है। तो कम जगह होने की वजह से कैमरा में दो ही लोग दिख रहे हैं। तो उस वक्त हम ज़ीरो डॉट सिक्स पर क्लिक करेंगे तो ये हो जाता है वाइड एंगल। तो उसी कम जगह में चार लोग नहीं छः लोग भी दिखेंगे, उससे ज़्यादा भी लोग दिख सकते हैं। इसके अलावा टैप करके इसकी लाइटिंग को थोड़ा ज़्यादा करना चाहे ज़्यादा कर सकते हैं, टैप करके लाइटिंग को थोड़ा कम करना चाहे कम आप यहाँ पर कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा आप यहाँ पर स्टाइल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इफेक्ट्स मिलते हैं, कुछ फिल्टर्स मिलते हैं। जो फिल्टर आपको अच्छा लगे वो फिल्टर लगाकर आप इस नाइट मोड में फ़ोटोज़ ले सकते हैं। अब मान लो आपने फिल्टर को सेलेक्ट कर लिया, आपको ये फिल्टर अच्छा लगा, लेकिन इसकी कैपेसिटी को आप थोड़ा कम करना चाहते हैं तो इसकी कैपेसिटी को थोड़ा आप कम कर सकते हैं, ज़्यादा करना चाहे ज़्यादा कर सकते हैं। ये हो गया। इसके अलावा आप यहाँ पर इस पर क्लिक करके इसको ट्राइपॉड मोड को ऑन कर सकते हैं। ये ट्राइपॉड मोड है, यहाँ पर ये यूज़ कर लीजिए। इसके अलावा यहाँ पर इसको आप ऑन करेंगे तो ये पैनोरमा नाइट होता है, मतलब बहुत ही बड़ा प्लेस है। आप पूरे प्लेस को एक ही फ़ोटो में लेना चाहते हैं तो इस मोड में आकर इस मोड को ऑन करके शूटर बटन पर क्लिक करके धीरे धीरे पूरे प्लेस को बता देना है, तो पूरा प्लेस एक ही फ़ोटो में आ जाता है नाइट मोड में। ये होता है दोस्तों। और इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके लॉन्ग एक्सपोज में भी ले सकते हैं। ये देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर नाइट मोड में कमाल का है ये फीचर, इसको आप यहाँ पर लेना चाहें ले लीजिए। ये नाइट मोड में ही काम करता है, मतलब आप ऐसी जगह खड़े हैं ऐसा लगेगा, ये लुक देता है। ये आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं ये इस इफेक्ट को। और चलिए इसके अलावा यहाँ पर देखते हैं सेटिंग के आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर जो फ़ोटो आप क्लिक कर रहे हैं वो फ़ोटो का साइज़ आप यहाँ पर रख सकते हैं, किस साइज़ में आपका फ़ोटो आना चाहिए वो कर लेना। इसके अलावा three S S ten S है, आपने थ्री एस कर लिया तो फ़ोटो क्लिक करते वक्त में इस तरह से तीन सेकंड्स का टाइम आएगा।
उसके बाद में ऑटोमेटिक फ़ोटो क्लिक हो जाता है, ये आप करना चाहे कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर फ्रेमिंग लेंस इसको ऑन करने के बाद हैशटैग की तरह लाइंस दिखेंगे, उन लाइंस को देखकर आप पता कर सकते हैं अपने फ़ोन को आपने कितना सीधा पकड़ा है। उसके बाद स्टेबलाइजेशन को भी ऑन कर सकते हैं, मतलब फ़ोटो क्लिक करते वक्त में आप फ़ोन को हिलाते हैं तो भी आपका फ़ोटो बेकार नहीं आएगा, ऐसा लगेगा कि आपने फ़ोन को हिलाया नहीं, आप अच्छे से फ़ोटो लिए हैं, ऐसा बताएगा। उसके बाद वाटर मार्क को भी आप ऑन कर सकते हैं, मॉडल नेम इसको ऑन करेंगे तो किस फ़ोन में हमने फ़ोटो क्लिक किया है वो फ़ोटो के ऊपर बताएगा। डेट एंड टाइम को ऑन करेंगे तो किस टाइम पर किस डेट पर आपने फ़ोटो क्लिक किया है वो भी बताएगा। उसके बाद करंट लोकेशन को भी ऑन कर सकते हैं, लोकेशन बताएगा। उसके बाद कस्टमाइज़ पर क्लिक करके आप यहाँ पर अपना नाम डाल सकते हैं। आप अपना जो भी नाम डालेंगे यहाँ पर वो नाम आपका फ़ोटो के ऊपर बताएगा। एग्जाम्पल एक फ़ोटो क्लिक करके मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। ये देख सकते हैं ये रहा फ़ोटो, ये देख सकते हैं यहाँ पर ये मॉडल है, यहाँ पर नेम है और यहाँ पर लोकेशन है और ये डेट एंड टाइम है। ये आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इसी सेटिंग के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मोशन ऑटो फोकस को भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। ऑटो फोकस को ये हो गया नाइट मोड। अभी हम आएंगे नेक्स्ट पोर्ट्रेट मोड में। यहाँ से आप बैकग्राउंड को ब्लर करके फ़ोटोज़ ले सकते हैं। आप यहाँ पर कोई जूम नहीं कर सकते, आप यहाँ पर टू एक्स में ले सकते हैं बस। इसके अलावा आप एफ पर क्लिक करके जो बैकग्राउंड ब्लर हो रहा है उसकी कैपेसिटी को आप ज़्यादा और कम कर सकते हैं। आप यहाँ पर ज़्यादा कैपेसिटी होना चाहिए, ब्लर ज़्यादा दिखना चाहिए तो आप अपर्चर को कम कर लेना, और ब्लर कम होना चाहिए तो आप अपर्चर को ज़्यादा कर लेना। यहाँ से आप इसको कर सकते हैं। इसके अलावा टैप करके लाइटिंग को ज़्यादा और कम कर सकते हैं अपनी लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से। अगर आप ऐसी जगह पर हैं वहाँ पर लाइटिंग बहुत ज़्यादा है तो आप इसको टैप करके कम कर लेना, और कम है तो आप टैप करके ज़्यादा कर लेना। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके अपने फेस को ब्यूटी कर सकते हैं। स्किन ब्यूटी के रिगार्डिंग कुछ सेटिंग्स आप यहाँ पर मिलते हैं, यहाँ पर वो कर सकते हैं आप। इसके अलावा चलिए यहाँ पर हॉट, यहाँ पर कुछ ये फिल्टर्स होते हैं, ये ये फिल्टर्स भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा आप स्टाइल पर क्लिक करके यहाँ पर भी आपको कुछ फिल्टर्स मिलते हैं, इसको यूज़ कर सकते हैं। इफेक्ट्स मिलते हैं ये यहाँ पर ये इफेक्ट्स यूज़ कर लीजिए। इसके अलावा आप यहाँ पर फिल्टर पर क्लिक करके यहाँ पर और भी फिल्टर्स आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, जो फिल्टर आपको अच्छा लगता है। तो चलिए और आता हूँ बैक। इसके बाद यहाँ पर हम सेटिंग के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फोटो का साइज़ रख सकते हैं, यहाँ पर वाइड भी आप इसको कर सकते हैं, ये देख लीजिए। और अपने फ़ोटो का साइज़ मर्जी के हिसाब से कर लेना। टाइमर यूज़ कर सकते हैं, स्टेबलाइजेशन है, फ्रेमिंग लेंस है, वाटर मार्क है, ऑटो फोकस, ये सारे सेटिंग्स आप इसमें भी कर सकते हैं। तो चलिए इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर एच डी पोर्ट्रेट ऑटो, मतलब यहाँ से आप एच डी में भी ले सकते हैं पोर्ट्रेट ऑटो, ये हो जाता है। इसके बाद आप इस पर क्लिक करके सुपर नाइट, मतलब आप रात में फ़ोटो क्लिक कर रहे हैं तो आप इसको ऑन कर लेना, ये नाइट मोड होता है, रात में फ़ोटोज़ क्लिक करने के लिए होता है। नहीं तो आप ऑटो करना इसको रात में ही ऑटोमेटिक को कैप्चर कर लेगा, रात है बोलकर ऑटो सेंसर के ऊपर वो पता चल जाता है। आप इसको ऑफ करेंगे तो अच्छा नहीं रहेगा। आप इसको इस पर सेट करना ऑटो पर, दिन में दिन के हिसाब से लेगा, रात में रात के हिसाब से लेगा। एचडीआर को भी ऑन कर लेना बेहतरीन शॉट्स के लिए। और फ्लैश लाइट का फीचर है, यहाँ से एक बार हम क्लिक करेंगे तो फोटो क्लिक करने से पहले ही ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। एक और बार क्लिक करेंगे तो ये ऑफ हो जाती है दोस्तों फ्लैश लाइट। ये हो गया पोर्ट्रेट मोड। तो चलिए इसके बाद नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर फोटो मोड में। ये नॉर्मल मोड है दोस्तों, फोटो मोड, यहाँ से आप फोटोज़ ले सकते हैं। आप यहाँ पर जूम करना चाहे तो आप टेन एक्स तक जूम कर सकते हैं। इसमें वाइड एंगल भी मिलता है। ये हो गया। इसके बाद एआई भी मिलता है दोस्तों, आप इसको एआई को भी यूज़ कर सकते हैं और इस पर क्लिक करके फिल्टर्स यूज़ कर सकते हैं, जो फिल्टर आपको अच्छा लगे, और फिल्टर की कैपेसिटी को कम ज़्यादा भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। ये हो गया। इसके बाद यहाँ पर सेटिंग के आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर फोटो का साइज रखते हैं, टाइमर रख सकते हैं, फ्रेमिंग लेंस है और यहाँ पर स्टेबलाइजेशन है, वाटर मार्क है, ऑटो फोकस है और इफेक्ट मास्टर को भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा कॉन्ट्रास्ट में वगैरह आप ला सकते हैं अपने फ़ोटो को, थोड़ा कलर्स इन्हांस वगैरह होंगे फ़ोटो के। ये हो गया। इसके बाद इसकी लाइटिंग को टैप करके ज़्यादा और कम कर सकते हैं। और ये जो गुलाब का आइकन दिख रहा है इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो ये सुपर मैक्रो होता है। ये क्या है, अब मान लो आप इसको ऑफ करके कोई भी चीज़ लेकर जाएंगे कैमरा के सामने, पूरा सामने, तो ये ब्लर दिखता है, ये देख लीजिए। अब यहाँ पर मैं इस सुपर मैक्रो को ऑन करूँगा तो ब्लर नहीं दिखेगा, डिटेल में दिखेगा, ये देख सकते हैं आप। ये हो गया। इसके बाद आप इसको ऑन कर सकते हैं, यहाँ पर थोड़ा कलर्स वगैरह इन्हांस होंगे, नेचुरल कलर आएगा, ये यूज़ कर सकते हैं आप फोटो का। और उसके बाद एचडीआर को ऑन कर सकते हैं। फ्लैश लाइट का फीचर है, यहाँ से आप इसको ऑलवेज ऑन करेंगे तो फोटो क्लिक करने से पहले ही ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। और आप इसको ऑन करेंगे तो फोटो क्लिक करते वक्त भी फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। और यहाँ पर आप इसको ऑटो पर सेट करेंगे तो रात में फोटोज क्लिक करते वक्त में इतना ही ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। ये होगा दोस्तों फोटो मोड। अभी आएंगे हम नेक्स्ट यहाँ पर वीडियो मोड में। आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करना है तो आना होगा इस वीडियो मोड में। यहाँ से आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं टेन एक्स तक जूम करके, वाइड एंगल भी आपको इसमें मिलता है। ये हो गया। इसके बाद आप रेजोल्यूशन भी आप यहाँ पर रख सकते हैं, यहाँ पर फोर के कर सकते हैं, सिक्सटी एफ पी एस में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं फोर के तक। इसके अलावा आप यहाँ पर इसके टैप करके लाइटिंग को ज़्यादा और कम कर सकते हैं। और ये हो गया। इसके बाद आप यहाँ पर इस पर क्लिक करके फिल्टर्स भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर ये देख लीजिए, जो फिल्टर आपको अच्छा लगे, यहाँ पर भी कुछ फिल्टर्स मिलते हैं, जो आपको फिल्टर अच्छा लगे यूज़ कर लेना। उसके बाद आप इस पर क्लिक करके अपने फेस को ब्यूटी वगैरह भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। स्किन ब्यूटी के रिगार्डिंग कुछ सेटिंग्स मिलते हैं। इसके ऊपर यहाँ पर एफ पर क्लिक करके बैकग्राउंड के ब्लर जो हो रहा है ना, वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त भी आप ब्लर कर सकते हैं, उसके ब्लर की कैपेसिटी को आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसके बाद आप एआई को भी ऑन कर सकते हैं, यहाँ से H D A I video enhancement इसको ऑन कर लेना, थोड़ा वीडियो अच्छा आएगा, एच डी आर आएगा, मतलब।
कलर्स वगैरह इन्हांस होंगे दोस्तों। उसके बाद कमाल का फीचर ये है, आप इसको ऑन कर लेना, यहाँ पर अल्ट्रा कर लेना, इसको ऑफ तो बिल्कुल भी मत करना, स्टैंडर्ड करना या तो अल्ट्रा करेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। मतलब आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में फ़ोन को हिलाते हैं तो ऐसा लगेगा कि आपने फ़ोन को हिलाया ही नहीं, मतलब आपका वीडियो शेक नहीं होगा। इसको ज़रूर ऑन कर लेना, अल्ट्रा कर लेना इसको। उसके बाद यहाँ पर आप इसको फ्लैश लाइट के फीचर को एक बार क्लिक करेंगे तो वीडियो रिकॉर्डिंग करने से पहले ही ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है, एक और बार क्लिक करेंगे तो ऑफ हो जाती है। और यहाँ पर माइक्रो मूवी मोड भी आपको यहाँ पर मिलता है, ये शॉर्ट्स ले सकते हैं। इसके अलावा मोड में आएंगे, यहाँ पर हाई रेजोल्यूशन में भी आप यहाँ पर फोटोज़ ले सकते हैं पचास मेगा पिक्सल के लेंस से। इसके बाद यहाँ पर वापस से मोड में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है पियानो, मतलब बड़ा प्लेस है तो एक ही फ़ोटो में आप लेना चाहते हैं डे में, तो आपको आना है इस पियानो में, शूटर बटन पर क्लिक करके धीरे धीरे पूरे प्लेस को बता देना है तो पूरा प्लेस एक ही फोटो में आ जाता है। ये डे में है दोस्तों, वो नाइट मोड में भी था लेकिन ये डे में है। इसके बाद यहाँ पर अल्ट्रा एच डी डॉक्यूमेंट भी आप बनाना चाहिए, इसमें बना सकते हैं, आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं। स्लो मो की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और इस पर आप क्लिक करके यहाँ पर ये इफ़ेक्ट्स यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप खड़े हैं ऐसा लगेगा, ये कमाल के इफ़ेक्ट्स वगैरह आते हैं, इनको आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा सुपर मून को भी यूज़ कर सकते हैं, ये चांद को फोकस करेगा दोस्तों, ये ट्वेंटी एक्स तक जूम होगा, ये ये हो गया। इसके बाद यहाँ पर हम आएंगे इसी मोड में, तो आपके यहाँ पर प्रो मिलता है। इस प्रो मोड में आप आकर डी एस एल आर कैमरा के कुछ सेटिंग्स करके फोटोज़ ले सकते हैं। लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से आप ये सारे सेटिंग्स कर सकते हैं। I S O है, ई वी है, shutter speed, white balance, auto focus, manual focus और वाइड एंगल वगैरह भी आपको यहाँ पर मिलता है, अल्ट्रा वाइड है, ये सारे सेटिंग्स आप यहाँ पर कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा वापस इसी मोड में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है स्पोर्ट्स मोड भी मिलता है और आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर पीछे खड़े हैं आप, ऐसा लगेगा। ये इफेक्ट्स भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर भी पीछे फ़िलहाल तो वाइट बैकग्राउंड है इसलिए अच्छा नहीं दिख रहा है, तो ये आप देख लीजिए, यहाँ पर आप खड़े हो ना तो ऐसा लगेगा कि आपने इस प्लेस पर जाकर खड़े होकर फ़ोटो लिया है, ऐसा लगेगा आपको। कुछ इफेक्ट्स मिलते हैं यहाँ पर, प्लस पर क्लिक करके और भी डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर। और वापस से चलिए इसी मोड में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है डुअल व्यू पर आप क्लिक करके फ्रंट और रियर दोनों कैमरा से एक साथ फोटोज़ ले सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर लाइव फोटो पर क्लिक करके यहाँ पर लाइव फोटो भी ले सकते हैं। अब यहाँ आएंगे हम यहाँ पर फोटो मोड में, सेटिंग आइकन पर क्लिक करके मोर सेटिंग में हम आएंगे। आने के बाद आप फोटो क्लिक करते वक्त में साउंड आना चाहिए या नहीं, नहीं आना चाहिए तो इसको ऑफ करना शूटर साउंड को, नहीं तो ऑन कर सकते हैं। उसके बाद मिरर सेल्फी, मतलब आप इस एंगल से सेल्फी लेंगे तो वो इस एंगल से आपने सेल्फी लिया है ऐसा बताएगा, उसलिए मैं इसको ऑफ करता हूँ। अगर आप ऑन करना चाहिए ऑन कर लेना। इसके बाद आएंगे नीचे, यहाँ पर शूटर में हम आएंगे, यहाँ पर इसको ऑन कर लेना टच को। आप कैमरा ऐप ओपन करके स्क्रीन पर कहीं भी टच करेंगे तो फोटो क्लिक हो जाता है। और आप यहाँ पर पाल्म को ऑन करेंगे तो सेल्फी कैमरा ओपन करके इस तरह से हाथ बताएंगे तो ऑटोमेटिक फोटो क्लिक हो जाता है। आप वॉइस को ऑन कर लेना है, इसको एग्री टिक करके है ना, इसको एग्री करना है। यहाँ पर आपको बस इतना कहना है, फोटो क्लिक हो जाएगा। ये देख सकते हैं चेस, इतना कहेंगे तो फोटो क्लिक हो जाता है। वापस से आना दोस्तों सेटिंग्स में, आपको मोर सेटिंग में आने के बाद नीचे आना है आपको यहाँ पर, और ये थे सेटिंग्स इसी स्मार्टफोन की। इन्हांस नाइट स्काई भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं ऑन करके। तो ये थे दोस्तों इसी Vivo V27 Pro 5G smartphone की कुछ कैमरा के सेटिंग्स। आपने कुछ गड़बड़ कर दिया, फेल कर दिया सेटिंग्स, तो आपको क्या करना है, रीसेट पर क्लिक करके ओके पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आपने नया स्मार्टफोन लिया था ना, वैसे सारे सेटिंग्स हो जाएंगे। एक और बार ये वीडियो देखकर आप एक और बार ये सारे सेटिंग्स कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों वीडियो, आपको कैसा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना। और आप इसी स्मार्टफोन के top 60 plus tips and tricks interesting hidden features वाला वीडियो देखना चाहते हैं, उस वीडियो में मैंने आपको इसी स्मार्टफोन के 60 से ज़्यादा टिप्स एंड ट्रिक्स बताया हूं कमाल के। और उसी वीडियो में यहाँ पर जो कैमरा के पास येलो कलर में जो लाइटिंग है ना, ये कैसे सेट करें वो भी मैंने बताया है। उस वीडियो की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो 2-4 सेकंड्स के बाद में आपको यहाँ पर एंड स्क्रीन में भी दिखेगा वो वीडियो।